नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel full study with joy में। तो आज हमारा वीडियो है जो Bihar से जुड़े हुए थोड़ा सा जीके हम लोग थोड़ा सा पढ़ेंगे, अगर टाइम बचेगा तो उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे। मेन हमारा टॉपिक है vitamins के बारे में। तो हमारा नेक्स्ट यह वाला वीडियो vitamins पर आने वाला है, डीप में अध्ययन करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट वीडियो हमारा रहेगा, या फिर हो सके तो इसी वीडियो में से डाल देंगे इसको भी, राष्ट्रीय चिन्हों के प्रतीक चिन्हों के बारे में Bihar के। यह वीडियो Bihar जो super TET vacancy आने वाली है और उससे जुड़ा हुआ और भी जो टीचिंग exam हुआ और भी बहुत सारे exam में काम आएगा, लेकिन नॉर्मली ये तो सबको जानकारी रहना चाहिए। और ऊपर से super TET exam है उसमें बहुत उपयोगी है, क्योंकि Bihar बीपीएससी exam करा रहा है। तो चलिए उसको हम शुरू से अध्ययन करेंगे। तो पहले इसको विटामिन के बारे में देख लेते हैं। तो विटामिन दो प्रकार का है, मतलब दो इसको बांटा गया है दो मतलब श्रेणी में। पहला होते हैं विटामिन जो जल में घुलनशील होते हैं। जल में घुलनशील का मतलब कि जैसे ये इनको अगर एक्सट्रैक्ट किया जाए किसी चीज़ से, मतलब जी जहाँ पे वो पाए जाते हैं, तो ये सॉल्यूबल हो जाएंगे, घुल जाएंगे पानी में और फैट वसा में। तो इसको रहता है types of so water soluble and types of fat soluble. तो यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट साइड में है, यहाँ पर दिखाया गया है vitamin B and vitamin C. तो विटामिन बी में कई सारे विटामिन आते हैं, B one, B two, B three, B, B five, six, B seven, ये सब आते हैं, ठीक। उसके बाद एक आता है vitamin C. Vitamin C ascorbic acid होता है, इसको डीप में हम अभी आगे पढ़ेंगे। तो आपको फाइनली ये बस यही याद करना है कि विटामिन बी और विटामिन सी होते हैं वाटर सोल्यूबल विटामिन। यहाँ पर इसका ट्रिक एक है के ई डी ए। यहाँ पर जो दिख रहा है आपको vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, इसको के ई डी ए कीड़ा के नाम से याद कर सकते हैं, ए डी ई के। अब चलिए इसको लास्ट में इसको पढ़ते हैं अगले आगे चल के कौन सा विटामिन का साइंटिफिक नेम यानी रासायनिक नेम मतलब जो भी कहिए है क्या है, और उसके कमी से कौन सा रोग होता है, सबसे ज़्यादा exam में यही पूछता है। तो विटामिन के यहाँ पे आप पढ़ रहे होंगे, ऊपर देखिए हेडिंग दिया है कि विटामिनों के रासायनिक नाम और इनकी कमी से होने वाले रोग। तो पहला है विटामिन ए। यहाँ पर देखिए जूम करिए इसको, सबसे पहले ऊपर पढ़ेंगे हम लोग विटामिन ए का दिया है, उसके सामने देखिए क्या दिया है, रेटिनॉल। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम रेटिनॉल है। रेटिनॉल के बाद यहाँ पर देखिए रोग में दिया है रतौंधी और इसको जीरोप्थैल्मिया, दो रोग होते हैं। उसके बाद विटामिन बी वन का exam में बहुत बार पूछा जाता है, पहला विटामिन है बी वन, लगभग लगभग सबको याद रहता है। तो आप एक याद कर लेंगे ना तो उससे उससे जुड़ा हुआ धीरे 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 सब याद हो जाएगा आपको। One thiamine, vitamin B one का थायमीन है, इसकी कमी से होने वाला रोग बेरी बेरी, कब्ज या अपच।
अपने बहुत पहले exam में पढ़ा होगा, छोटे होंगे तो आप लोग यही पढ़े होंगे कि विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, लेकिन यहाँ पर देख लीजिए विटामिन बी बहुत सारा होता है। बेरी बेरी सिर्फ विटामिन बी वन की कमी से होता है, बाकी सारे विटामिन अलग अलग होते हैं। यहाँ पर फिर vitamin B twelve, B three, B five बहुत होता है। चलिए बी टू के बारे में पढ़ते हैं। तो पहले वाले को थायमिन कहते हैं, दूसरे वाले को राइबोफ्लोविन कहते हैं, राइबोफ्लोविन। ये सब देखिए exam में पूछने वाला चीज़ है, ये चीज़ पूछेगा, किसी को पता नहीं होगा कि विटामिन बी टू राइबोफ्लोविन से कमी से किलोसिस और ग्लोसाइटिस रोग होता है। इसको आप गूगल करके देख सकते हैं किलोसिस में क्या होता है, ग्लोसाइटिस में क्या होता है, इसको आप चेक कर सकते हैं। फिर आता है vitamin B three, vitamin three को कहते हैं नियासिन। एक दो तीन चार, चौथे लाइन में देखिए विटामिन बी थ्री मतलब नियासिन। नियासिन की कमी से क्या होता है, बालों, बाल सफ़ेद हो जाते हैं और बच्चों में वृद्धि कम हो जाती है, हाइट की वृद्धि, शरीर का मतलब जो अंग हो उनका वृद्धि कम हो जाता है, बाल का बढ़ना भी शायद रुक जाता है, इससे इसको एक बार चेक कर सकते हैं। लेकिन लोग नहीं कहता है कि असमय बालों का सफ़ेद कैसे हो रहा है, तो यही विटामिन बी थ्री कम हो जाता है तो बालों का बाल सफ़ेद होने लगते हैं। उसके बाद आता है vitamin B five. B five को कहते हैं पैंटोथेनिक अम्ल। इसको इस तरह याद कर सकते हैं, फाइव में पेंट है, पेंट मतलब फाइव होता है, केमिस्ट्री में आप पढ़े होंगे, तो इसको पैंटोथेनिक एसिड, पैंटोथेनिक अम्ल कहते हैं। और ये एक पेलाग्रा एक रोग होता है, इसको आप गूगल करके जान सकते हैं रोगों के बारे में, जिसके बारे में नहीं जानते हो तो उसके बारे में आप रोगों के बारे में बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। फिर B six, vitamin B six होता है, बी सिक्स होता है, इसको पायरिडॉक्सिन कहते हैं, इसमें एस आई एक्स सिक्स आया है, इससे इसको रिलेट करके याद कर सकते हैं। विटामिन बी सिक्स होता है पायरिडॉक्सिन, इसकी कमी से किडनी में स्टोन होता है। लोग बहुत लोग को नहीं होता है, किडनी में बहुत बार स्टोन होने लगता है और एनीमिया होने लगता है। तो बहुत बार आप देखेंगे कि जो किडनी में पथरी होता है उसको हटाने के लिए दवा चलता है तो उसमें ना vitamin B complex B six ज़रूर मिला के दिया जाता है। आप एक बार ट्राई मारिएगा, अगर दुकान पे किसी घर पे किसी का अगर किडनी उडनी का दवा चला हो तो देखिएगा बी कॉम्प्लेक्स का दवा उसमें ज़रूर चलता है। उसके बाद बात करेंगे बी नाइन का। बी नाइन फोलिक एसिड चलता है, folic acid B nine, B nine का मतलब फोलिक एसिड इसका नाम है। और ये मगला ब्लास्टिक एनीमिया, तो मगला ब्लास्टिक एनीमिया के बारे में सर्च कर लीजिएगा। और अधिकतर यह चलता है, फोलिक एसिड चलाया जाता है प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को चलाया जाता है, खाद खाती हैं लोग, गोली पीली पीली रंग की आती है। उसके बाद बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहते हैं, बी ट्वेल्व इसको परनीसिया एनीमिया और पार्ड्यू रोग होता है, इसके बारे में आप चेक कर लीजिएगा। Vitamin B, vitamin C, sorry vitamin C को एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, एस्कॉर्बिक अम्ल कहते हैं। सबसे मेन सबको याद रहता है मसूड़ों का फूलना, स्कर्वी, ठीक, और मुंह के और सारे रोग और ये एग्जाम में बहुत बार पूछता है कि अगर इम्यूनिटी बढ़ाना है तो कौन सा विटामिन खाना चाहिए, क्योंकि कोरोना में देखना विटामिन सी सब लोग खा रहे थे, तो इम्यूनिटी बढ़ाने वाला विटामिन बी इसको कहते हैं, विटामिन सी को। विटामिन ए, ए, ए भी इम्यूनिटी से रिलेट है, रिलेटेड है, और विटामिन डी तो है ही है रिलेटेड इम्यूनिटी से। फिर विटामिन डी आता है, विटामिन डी आता है कैल्सीफेरॉल, इसको कहते हैं चोल कैल्सीफेरॉल। और विटामिन डी थ्री तीन प्रकार के होते हैं, एक बार चेक कर लीजिएगा आप, एक बार अध्ययन डीपली करना हो तो एक बार आप गूगल करके या फिर कहीं और बुक से पढ़ सकते हैं। विटामिन डी जो हम लोग को से होता है, विटामिन डी थ्री खाया जाता है, चोल कैल्सीफेरॉल हम लोग उसको वैज्ञानिक नाम है उसका। इसको रिकेट्स बच्चों में होता है, ऑस्टियोमेलेशिया वयस्कों में होता है। तो रिकेट्स रोग होता है, हड्डियों का रोग है यह, और ऑस्टियोमेलेशिया वयस्कों में होता है। तो दो यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन यहाँ पे भी बन रहा है, निम्न में से कौन सा रोग बच्चों में होता है, तो रिकेट्स ऑप्शन में रहेगा तो रिकेट्स सही रहेगा। जो कि रिकेट्स यहाँ पे दिया है ना, रिकेट्स बच्चों में होता है और ऑस्टियोमलेशिया वयस्कों में होता है। उसके बाद विटामिन ई, विटामिन ई से टोकोफेरॉल रोग होता है। तो टोकोफेरॉल तो ठीक है, सॉरी कम हो जाएगा, इसका नाम साइंटिफिक नेम टोकोफेरॉल है। और जनन शक्ति कम होना, ये तो इसका मतलब एग्जाम में पूछने वाला है। और नेचुरली ये भी पूछ सकता है कि ब्यूटी विटामिन किसको कहते हैं, तो आप याद रख लीजिएगा मतलब ब्यूटी में बहुत सारे लोग, अगर मैं कंफ्यूज नहीं हो रहा हूँ तो आप इसको एक बार सर्च कर सकते हैं कि ब्यूटी विटामिन मतलब बहुत सारा ब्यूटी व ब्यूटी पार्लर में आप देखिएगा ना तो विटामिन ई का कैप्सूल हरा रंग का, पीला कलर का आप देखेंगे तो यूज होता है, इसलिए शायद इसको ब्यूटी विटामिन भी कहा जा रहा है। फिर उसके बाद आता है सबसे लास्ट हमारा विटामिन के। विटामिन के को फिलोक्विनोन कहते हैं। फिलोक्विनोन ये बहुत कम पूछता है एग्जाम में, लेकिन आप इसको याद रखना है। एक होता है बायोटीन, बी सेवन को कहते हैं, जान लीजिएगा, इसमें नोट्स नहीं लिख पाए हैं हम तो शायद मैं इसको, ये भी डाउनलोडेड है लेकिन इसमें लाने बी, विटामिन बी सेवन से बायोटीन होता है, ठीक। उसके बाद विटामिन के जो दिया है फिलोक्विनोन, इसको रक्त का थक्का न जम न बनना, इसके कमी से मतलब ना रक्त का थक्का नहीं बनेगा। तो ये चीज़ अच्छी है, इसको आप एक बार छोटा कर रहे हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत काम की चीज़ है ये हो गया। और आप कहिए तो इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और वीडियो तो लंबा हो गया, दस मिनट के अंदर ही रखना है। इसका एक बार आप जल्दी जल्दी देख लीजिए, इसको एक अलग सेपरेट वीडियो भी इसका बना दे रहे हैं। तो Bihar का जो राज्य का प्रतीक है, इसमें राजकीय पशु बैल है, ठीक। उसके बाद राजकीय पक्षी गौरैया है, राजकीय पुष्प गेंदा का फूल है, राजकीय वृक्ष पीपल है, राजकीय चिन्ह बोधि वृक्ष है। लेकिन देख लीजिए बीपीएससी एग्जाम करा रहे तो ये भी दे देगा कि बोधि वृक्ष सिर्फ नहीं कहेगा, ऑप्शन में आ जाएगा कि दो स्वास्तिक के मध्य बोधि वृक्ष, तो वो ऑप्शन भी सही रहेगा। हम हम लोग के चिन्ह में दो स्वास्तिक भी है।
राजकीय मछली मांगुर है। मांगुर अब कई लोग नहीं जानते होंगे, उसके माँ, उसके ऊपर कांटे लगे होते हैं मुंह पे, और आप देख सकते हैं एक बार गूगल पे सर्च करिए, उसको सब मिल जाएगा आपको। राजकीय मेघा दिवस तीस दिसंबर, राष्ट्र राज्य का राजकीय मतलब पर्व होता है जो वो छठ है। जानते हैं Bihar के छठ सबसे ज़्यादा मनाया जाता है Bihar में छठ। उसके बाद सर्वोच्च शिखर सोमेश्वर आठ सौ चौहत्तर मीटर है। कमेंट करके बताइए कि सोमेश्वर कहाँ पे है। और Bihar ka shok किस नदी को कहा जाता है या फिर किससे, मतलब आपको बताना है शोक कहा क्यों जाता है, कमेंट करके बताइए। तो Bihar ka shok कहा जाता है कोसी नदी को। अब ये तो वीडियो हो गया, वीडियो में आपको देखने जो टॉपिक था उसको डिस्कस कर लिए, छोटा सा टॉपिक था। अब आपको चाहिए तो अन्य बहुत सारे वीडियो टॉपिक पड़े हुए हैं हमारे पास, उससे वीडियो बना देंगे आपको। खाली समय में आप ये सब वीडियो देख लीजिए। आप सब जगह जहाँ मन करे वहाँ पढ़ते रहिए, लेकिन थोड़ा सा खाली समय में ये वीडियो देख लेंगे तो आपको बहुत काम करेगा। ये वीडियो आप देखे होंगे तो इससे कम से कम आपको कम से कम तैयार होगा क्वेश्चन ना, तो इससे कम से कम तीस से चालीस क्वेश्चन इससे तैयार हो सकते हैं इतने वीडियो से। और आशा नहीं, मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस छोटे से वीडियो से कम से कम एक से दो सवाल तो आ ही जाएगा, क्योंकि ये जो ये जो आप देख रहे हैं ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस बारह लाइन जो है, इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन तो ज़रूर न ज़रूर आएगा, आने की पूरी प्रोबेबिलिटी है। तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और रोजीना कोई ना कोई वीडियो ज़रूर आता है, इस पर काम का वीडियो रहता है, आप इसको चैनल को जाके देख सकते हैं। धन्यवाद।